नमस्कार। 15 से 25 की उम्र, कच्चा मन कहीं भटक न जाए। अधिकतर इंसान कोई भी भटकते हैं ना तो 15 से 25 के उम्र के बीच में ही वो भटकते हैं। क्यों? क्योंकि उनका मन कच्चा होता है। अगर आपकी एज भी इसी के अंदर है तो अपने आप को संभाल लेना, अपने आप को भटकने से रोक लेना, क्योंकि इस उम्र में ना कुछ आपको सही लगेगा ना कुछ आपको बुरा लगेगा। आपको लगेगा यार मैं जो कर रहा हूं अच्छा कर रहा हूं। लेकिन जैसे जैसे समय गुजरेगा, जैसे जैसे आप 30 के पार जाओगे, जब आपकी शादी होगी, जब आपको घर परिवार की जिम्मेदारी आएगी, तब आपको पता चलेगा कि यार मैं उस वक्त ऐसा नहीं करता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता। 15 से 25 की उम्र में लड़के लड़कियां खूब एंजॉय करते हैं अपने मां बाप के पैसों से, वो खूब एंजॉय करते हैं, वो खूब आनंद करते हैं और वो देखे वाह उस वक्त की जिंदगी वो देखते हैं बहुत ही अच्छी जिंदगी चल रही है। अगर उस वक्त जो लड़का लड़की अपने करियर पर फोकस कर लेता है ना, वो ऑल टाइम पूरी लाइफ वो हमेशा खुश रहता है। लेकिन जो लड़के लड़कियां 15 से 25 की उम्र में अपने करियर पर फोकस नहीं करते हैं ना, उनको 30 की उम्र के बाद में उनको पछताना पड़ता है, रिग्रेट करना पड़ता है कि आखिर हमने ऐसे क्यों किया। तो 15 से 25 के उम्र में अपने मन को भटकने से कैसे बचाएं? अगर आपकी एज भी 15 से 25 के बीच में है तो अपने मन को भटकने से बचा लेना। सबसे पहले तो अपनी संगत पहचानना, आपके फ्रेंड पहचानना कि आपके फ्रेंड किस टाइप के हैं। क्या आपके फ्रेंड करियर बनाने पर जोर देते हैं या फिर मौज मस्ती करने में जोर देते हैं। अपने सर्कल को पहचानना सबसे बड़ी बात है कि आपकी संगत को पहचानना। अगर आपकी संगत अगर अच्छी होगी, अगर आपके फ्रेंड्स अपने करियर के प्रति डेडिकेट होंगे तो आप भी अपने करियर के प्रति डेडिकेट होंगे। और अगर आपके फ्रेंड एंजॉय, शौक, मौज और ऐसे ही आनंद में जीने वाले होंगे तो आप भी ऐसे ही होंगे। तो सबसे पहले अपनी संगत पहचान लेना। ऐसे दोस्तों के साथ मत रहना जो अपने करियर को इंपॉर्टेंस न दे, मौज मस्ती को इंपॉर्टेंस दे। ऐसे लोगों के, ऐसे दोस्तों के साथ में मत रहना, वरना आपकी लाइफ, अभी तो आप इंजॉय कर लोगे अपने मम्मी पापा के पैसों से, लेकिन इन फ्यूचर में it will be disaster for you and your family and your life. तो अपनी संगत को पहचान। बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड और प्यार के चक्कर में मत पड़ना।
15 से 25 की उम्र की यह सबसे बड़ी यही बात होती है। हर इंसान प्यार के चक्कर में पड़ जाता है और जो प्यार के चक्कर में पड़ा वो अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेता है। लड़कियां बॉयफ्रेंड के चक्कर में पड़ती है, लड़के गर्लफ्रेंड के चक्कर में पड़ते हैं और 15 से 25 की उम्र में इश्क का जुनून सवार हो जाता दिमाग। और बहुत से लड़के लड़कियां तो ऐसे भी है कि अपना परिवार छोड़कर चले जाते हैं, घर बार छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन कुछ समय बाद after some time they regret, वो रिग्रेट करते हैं कि आखिर हम अपने प्यार के पीछे इतना पागल न होते तो आज ऐसा दिन नहीं देखना पड़ता। आप थोड़े समय के लिए आप ऐसा कर लोगे, इन फ्यूचर में आप बहुत पछताओगे। अपने करियर पर फोकस करना 15 से 25 की उम्र में, न कि आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में और प्यार और लव के चक्कर में पड़ना। अगर उस वक्त आपके करियर बनाने की आपकी लाइफ होती है, उस लाइफ में अगर आप बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड और प्यार के चक्कर में पड़ोगे ना तो आपकी लाइफ बर्बाद हो सकती है। सोशल मीडिया से दूरी रखना। 15 से 25 की उम्र में आजकल लड़के क्या कर रहे हैं, सबके पास फोन है, सबके पास डिजिटल फोन है, सबसे पास सबके पास अच्छे अच्छे फोन है। बस दिन भर बैठे सोशल मीडिया पर इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप और सब पे क्या करते हैं, बस रील्स देखते रहते हैं, व्हाट्सअप पर स्टेटस देखते रहते हैं और बस टाइम पास करते हैं। अगर आपको कुछ करना है, कुछ, कुछ बनना है तो सोशल मीडिया से दूरी बनाना। जिन जिन लोगों ने टॉप किया और जिन जिन लोगों ने करियर की टॉप की ऊंचाई पर पहुंचे ना, उन्होंने हमेशा सोशल मीडिया से दूरी बनाई है। अगर आपने 15 से 25 की उम्र में सोशल मीडिया से दूरी नहीं बनाई तो आपकी लाइफ स्पॉइल हो सकती है। सब कुछ छोड़कर इस वक्त करियर पर फोकस करना, यह उम्र आपके करियर पर फोकस करने की होती है। इस उम्र में आपको करियर चूज करना होता है अपना। इस उम्र में आपको कहीं आना जाना, समाज में, रिलेशन में या कहीं पे भी सब कुछ छोड़ देना और अपने करियर पर फोकस करना। 25 की उम्र के बाद में करियर सेट होने के बाद सब कुछ आपको यही करना है, किसी के यहाँ जाना है, किसी के फंक्शन में जाना है, किसी की शादी में जाना है, यही करना है आपको। समाज की जिम्मेदारी निभानी है 25 के बाद। लेकिन 25 से पहले पहले अपने करियर को सेट कर ले, वरना जब समय गुजर जाएगा ना तो आपके पास पछताने, रिग्रेट करने के अलावा कुछ नहीं बचेगा।